तो दोस्तों, आज एक बार फिर से हम लोग डिस्कशन करने जा रहे हैं अमेरिका, Canada और ऑस्ट्रेलिया को लेकर। देखिए, डोनाल्ड ट्रंप के इलेक्शन जीतने के साथ ही भारत को दो मजबूत कंधे ऑलरेडी मिल चुके हैं। जी हाँ, एक तरफ जहाँ पर अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप की वापसी के बाद हम लोग इस बात की उम्मीद कर सकते हैं कि भारत के साथ एटलीस्ट वो किसी तरह का कोई बुरा नहीं होने देंगे, तो वहीं पर ऑस्ट्रेलिया भी इस समय भारत के साथ मजबूती से खड़ा हुआ है। लेकिन इसी बीच एक ऐसी खबर निकल कर आती है जो कि इस बात को सुनिश्चित करती है कि डोनाल्ड ट्रंप भारत के कहे बिना भी भारत के उन दुश्मनों को एलिमिनेट करने के लिए पूरी ताकत लगा देंगे जो कि भारत के लिए इस समय सरदर्द बने हुए हैं। जी हाँ, आप ऐसा कह सकते हैं इस समय कि भारत और डोनाल्ड ट्रंप के जो राइवल्स हैं वो बिल्कुल एक हैं और ऐसी परिस्थिति में भारत को बस अब पीछे पीछे खड़े होकर हाथ बांधकर देखना है, बाकी सारा काम आपके लिए डोनाल्ड ट्रंप एंड टीम पूरा कर देगी। तो चलिए जानते हैं क्या खबर निकल कर आई है, इलोन मस्क का इसमें क्या रोल है। आप बस इसी तरह के वीडियोस के लिए अपने खुद के इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि डोनाल्ड ट्रंप की जीत के साथ ही इलोन मस्क अमेरिका के अंदर एक बहुत ही पावरफुल व्यक्ति बन चुके हैं और ये सारी चीजें एक्सपेक्टेड थी कि ये जीतेंगे तो इलोन मस्क के पास अच्छी खासी पावर जाएगी। लेकिन अब वो अपनी मसल पावर दिखाना भी शुरू कर चुके हैं और उन्होंने शुरुआत ही की है Canada और जर्मनी से। जर्मनी के चांसलर के बारे में भी अनाप शनाप बातें उन्होंने कर दी है, उन्हें बेवकूफ़ तक कह दिया है और Canada को लेकर तो स्पष्ट रूप से उन्होंने धमकी देते हुए ये कहा है कि ट्रूडो की गवर्नमेंट रिपीट नहीं करने जा रही है। दरअसल मामला कुछ ऐसा है कि अभी कुछ ही समय पहले भारत के विदेश मंत्री डॉक्टर जयशंकर ऑस्ट्रेलिया के विजिट पर गए थे, तो वहां पर उन्होंने अपने काउंटर पार्ट यानी ऑस्ट्रेलिया की जो विदेश मंत्री है पेनी वोंग, उनके साथ में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस वगैरह की। उस समय भी उन्होंने पत्रकारों के कई सवालों के जवाब दिए। इसके अलावा the Australia times को उन्होंने एक इंटरव्यू भी दिया जिसमें Canada रिलेटेड भी उनसे कुछ क्वेश्चंस किए गए, जिसका इन्होंने बहुत ही शालीनता के साथ जवाब दिया। डॉक्टर जयशंकर के बारे में आप जानते होंगे कि वो किसी भी बात को इस तरह से रखते हैं कि उसमें किसी भी तरह की कोई भी आपत्ति निकाल नहीं सकता। जो एक्चुअली चीजें घटित हो रही है उन्हीं के बारे में उन्होंने कहने की कोशिश की। जैसे कि एक तरफ तो ये लोग फ्री स्पीच वगैरह के नाम पर निज्जर और पन्नू जैसे एलिमेंट्स को भारत के खिलाफ कुछ भी बोल देने की स्वतंत्रता देते हैं, लेकिन जब इनको लेकर जवाब दिया जाता है तो उसके बाद ये लोग उससे ठीक से पचा नहीं पाते हैं। साथ ही जो Canada के अंदर रिसेंटली हिंदू मंदिर के ऊपर हमला हुआ था, इसको लेकर प्राइम मिनिस्टर मोदी द्वारा ट्वीट भी किया गया था, इन सबको लेकर भी क्वेश्चंस किए गए और यहाँ पर डायरेक्टली डॉक्टर जयशंकर द्वारा इनकी पूरी की पूरी हिपोक्रेसी, एक्चुअली हिपोक्रेसी शब्द का ही इस्तेमाल करके पूरी दुनिया के सामने इन्होंने इंटरव्यू के दौरान एक्सपोज कर दिया। इस बात से ये लोग इतना चिढ़ गए यानी कैनेडियंस कि इन्होंने उस मीडिया हाउस के ऊपर बैन कर दिया जो कि ऑस्ट्रेलियन था और जिसने डॉक्टर जयशंकर का इंटरव्यू लिया था। यानी फ्री स्पीच की बात करने के नाम पर ये लोग न जाने किन किन एलिमेंट्स को इस तरह की भी छूट दे देते हैं कि वो भारत के बारे में कुछ भी बकवास कर दें, लेकिन इनके बारे में अगर सच्चाई भी कही जाए तो ये उसे बर्दाश्त नहीं कर पाते। और एक मीडिया हाउस जो कि इनके ही मित्र राष्ट्र का है, ऑस्ट्रेलिया का, जो कि फाइव आई का मेंबर भी है, उसी के मीडिया हाउस को बैन कर दिया। इस बात को लेकर ऑस्ट्रेलिया भी चिढ़ गया। वैसे Canada की चिड़न यहाँ पर डबल तब हो जाती है जब ऑस्ट्रेलिया के विदेश मंत्रालय द्वारा भी भारत के ही पक्ष में बात कही गई। उन्होंने ये कहा, जो आरोप Canada की तरफ से भारत के ऊपर लगाए जा रहे हैं वो गंभीर तो हैं, लेकिन भारत भी हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण है और भारत से संबंधों को अच्छा रखना, इसके लिए हम लोग लगातार प्रयास करते रहेंगे। यानी एक तरफा इन्होंने साइड नहीं ली। तो इसी वजह से Canada कुछ ज्यादा ही नाराज हो गया था और उनकी तरफ से डायरेक्टली ये बैन का ऑर्डर दे दिया गया। हालांकि इस बात को लेकर ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी अब एक रोष सा देखने के लिए मिल रहा है Canada के खिलाफ, और ऑस्ट्रेलिया के उस मीडिया हाउस द्वारा जिसे कि Canada द्वारा बैन किया गया, उन्होंने कई सारी आपत्तियां दर्ज करवाई है और अल्टीमेटली इंटरनेशनल लेवल पर जस्टिन ट्रूडो और उनकी गवर्नमेंट इस समय काफी बड़े स्केल पर एक्सपोज हो चुकी है। इसी के साथ साथ अगर बात की जाए एलोन मस्क की, तो इन्होंने सीधे सीधे भविष्यवाणी करते हुए ये कहा है कि आगामी चुनाव में जस्टिन ट्रूडो की गवर्नमेंट रिपीट करने नहीं जा रही है। और आगे उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि 20 अक्टूबर 2025 या फिर उससे भी पहले जस्टिन ट्रूडो की गवर्नमेंट गिर जाएगी और वहां पर इलेक्शंस होंगे, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि इनके पास पूरा बहुमत नहीं है। तो अल्टीमेटली आप समझ सकते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप एंड टीम के अंदर जस्टिन ट्रूडो को लेकर किस तरह की भावना है, वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल गई होगी। तो जो काम भारत करना चाहता है वो भारत अगर न भी करे तो डोनाल्ड ट्रंप एंड टीम ये सारे काम कर देगी। इसके साथ साथ इलोन मस्क द्वारा जर्मन चांसलर को भी मूर्ख बता दिया गया है। जी हाँ, दरअसल इलोन मस्क की तरफ से जर्मन भाषा में एक पोस्ट किया गया है जिसमें लिखा गया है ओलाफ ईस्ट इन नार, और इसका मतलब होता है मूर्ख। अब ऐसा इस कॉन्टेक्स्ट में कहा गया है कि दरअसल सीएनएन के द्वारा एक रिपोर्ट पब्लिश की गई है जिसमें यह बताया गया है कि जर्मन चांसलर द्वारा वेडनेसडे के दिन अपने वित्त मंत्री को कैबिनेट से निकाल दिया है। आप सभी जानते ही होंगे कि जर्मनी की जो इकोनॉमी है वो इस समय लगातार नीचे गिरती जा रही है। जहां पर जर्मनी को किसी जमाने में the monarchist of Europe कहा जाता था, तो वहीं पर अब ये सिक मैन ऑफ यूरोप बनते जा रहा है। तो ऐसी परिस्थिति का ठीकरा फोड़ने के लिए इन्होंने अपने वित्त मंत्री को हटा दिया और अब आशंकाएं ये जताई जा रही है कि जर्मनी में किसी भी वक्त ओलाफ शोल्ज की गवर्नमेंट भी गिर सकती है। तो इन्हीं सब मुद्दों को लेकर और जो मिसमैनेजमेंट जर्मनी के अंदर चल रहा है इसको लेकर इलोन मस्क ने जर्मन चांसलर को मूर्ख कह दिया है। तो अल्टीमेटली यहाँ पर भारत का काम तो बड़ा आसान हो गया है, लेकिन इलोन मस्क इसी गति से अगर आगे लगातार बढ़ते रहे तो डेफिनेटली ये किसी दिन भारत से भी लड़ सकते हैं, क्योंकि वो समय देखा जा रहा है कि वो पूरा का पूरा क्रेडिट डोनाल्ड ट्रंप को इलेक्शन जिताने का अपने नाम करवाना चाहते हैं और इसी वजह से वो बेवजह दूसरों के मामले में टांग डालकर अपनी मसल पावर दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, यहाँ पर उन्होंने टारगेट भी किन्हें किया है? जर्मन चांसलर को और जस्टिन ट्रूडो को, और इन दोनों के बारे में ही काफी कुछ चीजें पब्लिक डोमेन में है। इनके कार्यकाल के दौरान जो स्थिति है इनके देश की खराब हुई है, हर कोई जानता है कि ये लोग दोबारा से गवर्नमेंट में नहीं आ पाएंगे, रिपीट नहीं कर पाएंगे। तो इस बहाने इन्हें टारगेट करके वो अपनी मसल पावर दिखाएंगे, इसमें उनका कोई नुकसान नहीं है। साथ ही जो इनकी जगह पर नई गवर्नमेंट आएगी उनके मन में भी ये सॉफ्ट कॉर्नर अपने लिए पहले ही स्थापित कर लेंगे, तो इनके बिजनेस के लिए इन्हें फ्यूचर में भी ज़्यादा दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो एक ही तीर से यहाँ पर इलोन मस्क दो, तीन या चार, पांच निशाने एक साथ लगाने की कोशिश कर रहे हैं। खैर कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिलहाल भारत का इसमें फायदा है। इस पूरे मुद्दे पर अब आपका क्या मानना है नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा।